अब आज है 17 जन्वरी और ठंड बहुत बढ़ गई है तक्रिबन आठ साथ साथ पिगरी है बहुत ठंड है बॉलने में भी मुश्किल हो रही है और अभी में आपर वारी के आगया हूं फिर सुबह के बज़रे हैं साड़े आठ तो ये रहा अमरा लालू बहुत सरार ही था दूसरा एक पपी आया है फिमेल डॉग है यहीं कहीं था चोटा वाला पहले इदर थे नो चोटे चोटे उसमें से एक रह गया है दूसरे आप दूसरे फार्म पर चले गए हैं तो इदर ही था बहुत सरार करते हैं वो लोग तो अभी में इदर सुलेस काम एदब मैचेर हो चुकी है यह अब यह नया नया उगना चालू हुआ है कितना मस्त ब्यूटिफुल लग रहा है देखिया आप कि अधिए आज का ब्लोग स्टार्ट करते हैं अभी थोड़ी देर में जाओ का घर पर वहां पर क्या ड्रेनेज का टैंक बनाना है सेफ्टी टैंक फोड़ा उंचा लेना है तो वह भी करना है काम और उस वाड़ी पर काम है तो थोड़ा बिजी सीडियूल है तो काम रहेग तो वीडियो हो सके घातों में लोग बनाओं गा परना यहीं व्लोग को कंटीनू करेंगे साइद तो फूरा हो जाएगा साम साम तक लोग अपलोड हो जाएगा नोबज आएगा हमारा डेली व्लोग 9 बज़े जा सुबए के साथ बज़ाएगा तो हमारे चनल पर नहेया है मेरे वहां पर ट्रेक्टर पर पंचर हो गया है आगे का जो ट्रायर है इसमें दिक्कत है तो मैं वह लेके तो पंप लेकर आऊँगा हुआ अब वहां पर चलते हैं क्या होता है देखते हैं दोस्तों हम आगे इस वारी पर और यह चैन इसका निकल गया है लूज था इसलिए पूरा अब यह मरा राज भई ठीक कर रहे हैं अब हमें राज भई ने फिक कर दिया है इसके पूरा यभी इसका जो गयरात है वो खतम होती है जादा नहीं टाइट कर सकते होरना टूट जाएगा गाड़ी भी इतना फ्री नहीं चल गया पूरा कर दो दोस्तों हम बना रहे हैं यहां पर चाय बीना दूद वाली इसको काड़ा बोलते हैं यह हमारी सगड़ी है इस पर हम बार-बार चाय बनाते रहते हैं वह मैंने बनाई यह हमारा राज भई है सक्कर और नचीनी और यह चाय का पति नहीं था तो उद्द से लेकर आए हैं तो लोग रहे रहे हैं उसके पास से अभी इसको थोड़ा हाइट पर रख दिया है ऐससे सीधा पहुंग चला जा अंदर और जल्दी से गरम हो जाए हमारी चाय इसलिए अभी एक आइटम दालने भूल गई इसके अंदर चाय पति जो आती है नहीं वह है नहीं इदर अना तो वह भी जाल देते हैं उससे अच्छा स्वाद मस्त आता है उसका अभी 15-20 मीट लगेंगे इसको तो दोस्तों जवर्दस प्रब्लम होगी है यह टायर में हवा नहीं है पंचर है शाय लगता है शाय तो अभी क्या है मैंने इस पर पथर पर चड़ा के टायर अभी यहां पर हैमर डाल दूंगा मैं यहां पर आकि यह उचा ही रहा है और मु तुल बोक्स होगा है हमर तो डाल देंगे दार अब यह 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 लिखने पड़े का रहा है गापी जाए का है और थोड़ा पार पथर के लिए तो पूरा जाह नहीं जाता नहीं है जाए इसके लिए थो पर चाहिए और अपड़ेगा अभी यह दिकत हो गई है प्राबडा पथर लाके उसके उपचाड़ाना पड़ेगा मुझे तो अभी मैंने लगा दिया है यह देखिए हैमर जाल लीचे तो अभी मैं इसको टायर को खोल के गर्शी जाले के जाना पड़ेगा पंचनी को अब अभी मुझे यह खोलना पड़ेगा अभी मुझे यह खोलना पड़ेगा झाले झाले यह विए पूरा ऐसे हो गया है तो चलते हैं वहाँ पर वापिस दूकानवाले के पास पर्सिस जाने पड़ेगा विशल बाई के पास बंचा निकल आने के लिए अब क्या दिख़दार ही है यह थोड़ा जमीन जो है यह उचा पड़ रहा है तो इसको खोद के पूरा करना पड़ेगा कि अभी टायर में हवा बर गई है इसलिए वह थोड़ा दिक्कत करवाएगा तो वह लेकर है नीचे से निकाल देगे अभी बंचर तो हो गया एक बंचर था इसलिए दिक्कत नहीं आई हवा भी इसमें 40 आती है वह भी प्रब्लम रहता है थोड़ा बहुत चलिए यह सब करके मैं फिर आपको वीडियो को कंटीन्यू करूंगा तो अभी टायर फीट कर दिये देखिए अभी आज थोड़ा काम करना था इदर से कचा उठा के उंदर डालना था लेकिन देर होगी अभी साढ़े पांच बज रहे हैं तो कल सुबह करेंगे तो चलिए वीडियो को यहां करते हैं एंड मिलते हैं कल नए व्लोग में तब तक के लिए सब को जैहिन बाई बाई